हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और हेल्दी होंगे। सो गाइस, मेरे पास एक कमेंट आया था कि मैम प्रेगनेंसी टाइम में जब हमारा वेट बढ़ता है तो हमें लड़का होता है या फिर लड़की होती है। अगर हम बहुत ज़्यादा मोटे हो जाते हैं तो अब हमें इस कंडीशन में हमें क्या होता है, लड़का होता है या फिर लड़की होती है? क्योंकि ऐसे कई सारे लक्षण हैं जिन्हें देखकर अनुमान लगाया जाता है, अंदाज़ा लगाया जाता है, लड़का और लड़की gender prediction किया जाता है। सो गाइस, एक और टॉपिक के साथ आज की मैं वीडियो स्टार्ट करने वाली हूँ, जो कि है वेट का बढ़ना। अगर आप अगर आप प्रेगनेंसी टाइम में बहुत ज़्यादा मोटे हो गए हो तो ये किसका संकेत होता है, लड़के का होता है या फिर लड़की का होता है। साथ ही मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करूँगी कि मेरे साथ क्या था जब मैंने बेबी बॉय को कंसीव किया था, मेरा वेट कितना था, कितना बढ़ा था ड्यूरिंग प्रेगनेंसी में, कितनी मोटी हुई थी। सो गाइस, वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है, इसलिए वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए, क्योंकि मुझे पता है अभी तक आपने सब्सक्राइब भी नहीं किया होगा, ऐसी मेरी वीडियोज़ देख रहे होंगे। सो गाइस, ये तो गलत है ना, प्लीज़ अगर आप मेरी वीडियो देख ही रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं, तब तक आप सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब कर दीजिए। सो सबसे पहले हम बात करते हैं वेट गेन को लेकर कि कि प्रेगनेंसी टाइम में कितना वेट होना चाहिए। देखिए दोस्तों, लड़का हो या लड़की हो, आपकी अपनी संतान है, ये तो आपको नौ महीने बाद पता चल ही जाएगा। लेकिन जो भी हो, आ, कोशिश करना है कि हेल्दी हो, चाहे वो लड़का हो या लड़की हो, हेल्दी होना उसका बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ऐसे में आपको अपने ऊपर ध्यान देना है, आपका कितना वेट है, कितना होना चाहिए, इन सब बातों पर भी ध्यान देना है। तो मैं ये तो बताऊंगी ही कि इससे आप gender prediction कैसे कर सकते हैं, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा इस बारे में हम थोड़ी डिटेल में बात कर लेते हैं कि आपका कितना वेट होना चाहिए, कितना आपके लिए वेट होना ज़रूरी है। सो गाइज़, अगर आप बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं, देखिए ऐसा कोई इसका पैरामीटर कोई फिक्स नहीं होता है कि इतना ही वेट गेन होना चाहिए, इतने ही आपका वेट बढ़ना चाहिए, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं होता। सबकी अलग अलग बॉडी होती है, बॉडी के अकॉर्डिंग, बॉडी के हिसाब से वेट बढ़ता है। अगर आप बहुत ज़्यादा दुबले पतले हैं, बहुत ज़्यादा अंडर वेट हैं, तो तब ये ज़रूरी हो जाता है कि प्रेगनेंसी के दौरान आपका चौदह से लेकर अठारह के जी तक वेट का बढ़ना ज़रूरी है। लेकिन अगर आपका नॉर्मल है, आप नॉर्मल वेट के हैं आप लोग, तब आपका इस कंडीशन में ग्यारह से सोलह के जी तक वेट गेन होना ज़रूरी होता है। सो गाइस, अब बात करते हैं कि जो बहुत ज़्यादा ओवर वेट होते हैं, अगर आप ओवर वेट हैं, आप नॉर्मल से थोड़े से ज़्यादा वेट के हैं, तब इस कंडीशन में आपका सात से ग्यारह के जी तक वेट बढ़ना नॉर्मल होता है, इनफ होता है। लेकिन अगर आप बहुत ज़्यादा ओवरवेट हैं, आप नॉन थोड़े नहीं, थोड़े बहुत मोटे नहीं, आप बहुत ज़्यादा मोटे हैं और आपने बेबी को कंसीव किया है, तब इस कंडीशन में, या फिर ये बोले कि जब आपका बीएमआई तीस से ऊपर होता है तो आपको आपका जो वेट है वो पाँच से नौ के जी तक ही बढ़ना चाहिए, इससे ज़्यादा वेट गेन नहीं करना चाहिए आपको, ये आपके लिए और आपके बच्चे के लिए अच्छा नहीं होता है। तो गाइस अब एक नॉर्मली हम बात करें कि आपका प्रेगनेंसी टाइम में वेट बढ़ता कितना है, तो देखिए दोस्तों, जब आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी कि पहला, दूसरा और तीसरा महीना चलता है तब तो आपका तब तो आपका दो से तीन के जी तक वेट बढ़ना नॉर्मल होता है। बाकी के जो टाइम होता है चौथा, पाँचवा, छठा, इसके बाद में हर महीने आपका आधा किलो यानी कि 500 ग्राम वेट बढ़ता जाता है, तो ये नॉर्मल होता है। सो गाइस, अब हम बात करते हैं कि आपका अगर बहुत ज़्यादा वेट गेन हो रहा है तो इसका किस मतलब लड़का और लड़की कैसे पता लगा सकते हैं। तो गाइस देखिए, मेरे केस में क्या था कि जब मैं प्रेग्नेंट थी, मैंने बेबी बॉय को कंसीव किया था, तब मेरे साथ ऐसा था कि मेरी ऑल ओवर बॉडी में फैट नहीं था, मेरे हाथ पैर पतले थे, पैरों में ज़रूर स्वेलिंग रहा करती थी, तो इस वजह से मेरे पैर मोटे लगते थे। बाकी के मेरे हाथ और फेस सब कुछ डल था, हाथ भी इतने ज़्यादा मोटे नहीं हुए थे और कमर पे भी इतना फैट नहीं था, सिर्फ पेट पेट था, पेट पेट पर था। क्योंकि हमारी जो बॉडी होती है ना, जब हम प्रेग्नेंट होते हैं तब क्या होता है ना कि ऐसा नहीं है, ज़रूरी नहीं है कि हमारा अगर वेट बढ़ रहा है तो वो सिर्फ हमारा ही बढ़ रहा है, उसमें इंक्लूड होता है आपके बच्चे का वेट और आपके जो प्लेसेंटा है उसका वेट, एमनियोटिक फ्लूइड जिसमें आपके, जिसके अंदर आपका बच्चा सेफ रहता है, सुरक्षित रहता है, जिसे हम पानी की थैली भी कहते हैं आम भाषा में, उसका भी वेट, सारे वेट इंक्लूड रहते हैं, तो वो सब मिलाकर होता है। अगर मैं बात करूँ अपने प्रेगनेंसी की, तो मेरी प्रेगनेंसी में मेरा सिर्फ पेट ही पेट निकल रहा था और मेरा वेट भी अच्छा खासा बढ़ गया था, लेकिन आ, मैं मोटी नहीं दिखती थी। सो गाइस, मुझे बेटा हुआ और ऐसा कहा जाता है कि अगर आपने बहुत ज़्यादा वेट गेन किया है, आ, मैंने अप्रॉक्स पंद्रह के जी वेट गेन किया था, आ, और मैं थोड़ी पहले से भी मोटी थी, तो मैंने पंद्रह के जी के समथिंग वेट गेन किया था, और मेरा जो बच्चा था वो साढ़े तीन किलो का हुआ था, इस वजह से भी मेरा वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया था। सो गाइस, मेरे केस में ये बिल्कुल सही होता है, ऐसा माना भी जाता है कि अगर आपका वेट गेन बहुत ज़्यादा हो रहा है, आप मोटे हो रहे हो, तो ऐसा माना जाता है कि आपका जो होने वाला बच्चा है वो एक लड़का होगा। तो मेरे साथ ही बिल्कुल सही साबित होता है, लेकिन मैं ज़रूरी नहीं, अब ये ज़रूरी नहीं है कि मेरे केस में ये सही हुआ है तो आपके साथ भी ये सही होगा या फिर ऐसा ही होगा। आपका वेट बढ़ रहा है तो आपको लड़का ही होगा, वेट नहीं बढ़ रहा है तो लड़की होगी। सो गाइस, सबकी, जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, सबकी बॉडी अलग-अलग होती है, सबके सिम्टम्स अलग-अलग होते हैं। सो आई होप कि आपको क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अब हम बात करते हैं कि आपका वेट गेन होने के रीज़न क्या होते हैं आपके। तो देखिए, सबसे पहला रीज़न होता है इसका स्ट्रेस। अगर आप स्ट्रेस लेती हैं ड्यूरिंग प्रेगनेंसी तो क्या होता है, एक कार्टिसोल नाम का हार्मोन होता है वो रिलीज़ होता है, जिससे कि आपका जो वेट है वो बढ़ जाता है स्ट्रेस लेने से। और अगर आप स्ट्रेस लेते हैं तो आपके बच्चे तक भी स्ट्रेस वाले ही हार्मोन पहुंचते हैं, तो आप भी परेशान रहती हैं, आपका बच्चा भी परेशान रहता है। तो आपको स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना है। साथ ही आपको नींद पूरी करनी है। आपको आपको रात को सात से आठ घंटे तो नींद लेना ही है कंपलसरी। इससे आप कम लेंगी तो आपको प्रॉब्लम हो सकती है। ये भी एक मोटापे का कारण होता है। अगर आप नींद पूरी नहीं लेती तो आपका वेट बहुत तेज़ी से गेन होता है। अगर आप दिन रात में ठीक से नहीं सो पा रहे तो आप दिन में सो सकती हैं, लेकिन आपको नींद पूरी करनी ही है। साथ ही आपको दोस्त तीसरा है दोस्तों, जब आप प्रेग्नेंट होते हैं ना तो होता क्या है, आपको लगता है कि मुझे दो लोगों का खाना खाना है, तो आपको ऐसा नहीं करना है, ठीक है। आप आ, ये बात सही है कि आपको जो खाना आप खाती हैं वो बच्चे को भी पहुंचता है, लेकिन आपको करना क्या है, तीन सौ कैलोरी एक्स्ट्रा ही खानी है। आप जितना भी खाना खाती हो सुबह और शाम को दोनों को मिलाकर आपको तीन सौ कैलोरी यानी कि दो या तीन रोटी आप एक्स्ट्रा खा सकते हैं जितना आप नॉर्मली खाती थी, इससे ज़्यादा आपको नहीं खाना है। साथ ही आपको फास्ट फूड से, जंक फूड से बिल्कुल दूरी बना लेनी है, क्योंकि आपको हेल्दी ही खाना है ताकि आपके बच्चे को भी हेल्दी न्यूट्रिशन मिल पाए। अगर आप ये हर कुछ हर कुछ खाएंगे ना जंक फूड वगैरह, तो ये आपके लिए तो नुकसानदायक होगा, इससे आपका अननेसेसरी मोटापा बढ़ेगा, साथ ही आपके बच्चे तक भी जो हेल्दी खाना है वो नहीं पहुंच पाएगा। तो आपको हेल्दी खाना है एनी how condition. अगर आपको ज़्यादा क्रेविंग हो रही है तो आप हफ्ते में एक बार जंक फूड खा सकती हैं, इसके अलावा इससे ज़्यादा आपको नहीं खाना है। फिर नेक्स्ट है आपको दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि आपका वेट ज़्यादा ना बढ़े तो आपको पंद्रह मिनट टहलना है। अगर आप ज़्यादा नहीं टहल पा रही हैं तो पाँच मिनट के रेस्ट से आपको पंद्रह बीस मिनट तो टहलने की कोशिश ज़रूर करनी है। सो गाइस, ये थी आज की वीडियो, कैसी लगी उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आई होगी। और अगर ऐसा है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक they दीजिए, चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड टेक केयर।